नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
पारा शिक्षक प्रमाण पत्र सत्यापन का अंतिम मौका। Jharkhand में पारा शिक्षकों के प्रमाण पत्र का सत्यापन 31 दिसंबर तक पूरा करने को कहा गया है। मानदेय बढ़ोतरी के लिए होने वाली आकलन परीक्षा में शामिल होने के लिए यह अंतिम मौका 31 दिसंबर है। बता दें, राज्य में इकसठ हजार पारा शिक्षक में से अब तक लगभग चालीस हजार शिक्षकों के प्रमाण पत्र का सत्यापन हो गया है। वहीं इक्कीस हजार शिक्षकों के प्रमाण पत्र का सत्यापन नहीं हो सका है, जबकि आकलन परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन जमा करने के लिए एक सप्ताह का ही समय बचा है। राज्य में कुल इकसठ हजार चार सौ इक्कीस पारा शिक्षकों में से सैंतालीस हजार एक सौ इक्यानवे शिक्षक को आकलन परीक्षा में शामिल होना है। इनमें से अब तक उनतीस हजार आठ सौ शिक्षकों ने आवेदन जमा किया है। अब तक सत्रह हजार तीन सौ इक्यानवे शिक्षकों ने आवेदन जमा नहीं किया है। ऐसे में शिक्षकों को सत्यापन के लिए प्रमाण पत्र जमा करने के लिए पाँच दिसंबर तक का समय दिया था। शिक्षकों ने अपना प्रमाण पत्र जमा कर दिया है। प्रमाण पत्र सत्यापन की जिम्मेदारी संबंधित प्रखंड के प्रखंड शिक्षा प्रसार पदाधिकारी व जिला शिक्षा अधीक्षक को दी गई है। Jharkhand सरकार ने नहीं दिया एक लाख करोड़ का उपयोगिता प्रमाण पत्र। Jharkhand सरकार ने 31 मार्च 2022 तक एक लाख तीन हजार चार सौ उनसठ करोड़ रुपए के खर्च का उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं दिया है। इस वजह से सीएजी ने इस राशि के खर्च में गड़बड़ी की आशंका जताई है। वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस में सरकार ने इक्यानवे हज़ार दो सौ सतहत्तर करोड़ रुपए की आमदनी का अनुमान बताते हुए बजट तैयार किया था। हालांकि बजट अनुमान के मुताबिक सरकार को तिहत्तर हज़ार छः सौ अठारह करोड़ रुपए का ही राजस्व प्राप्त हो सका। सरकार द्वारा चल रही करीब दस हजार करोड़ रुपए की लागत वाली आधारभूत संरचनाओं का काम निर्धारित समय में पूरा नहीं किया जा सका। वहीं शीतकालीन सत्र में भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक द्वारा पेश रिपोर्ट में इन तथ्यों का उल्लेख किया गया है। वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस से संबंधित सीएजी की रिपोर्ट में कहा गया है कि सरकार ने इस अवधि में इक्यानवे हज़ार दो सौ सतहत्तर करोड़ रुपए का बजट अनुमान किया था, लेकिन राजस्व प्राप्ति अनुमान के मुकाबले सत्रह हज़ार छः सौ उनसठ करोड़ रुपया कम हुआ है। फ्री राशन 31 दिसंबर 2023 तक मिलेगा। सरकार ने उपभोक्ताओं के लिए नए साल का नायाब तोहफा देने का ऐलान किया है। ऐतिहासिक फैसले में सरकार ने सभी को मुफ्त अनाज देने का निर्णय लिया है। बता दें, सरकार के इस फैसले से देश भर के इक्यासी पॉइंट तीन पाँच करोड़ लोगों को सीधा लाभ मिलेगा। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत राशन प्रणाली में सस्ती दरों पर उपभोक्ताओं को बांटे जाने वाले अनाज के लिए अब कार्ड धारकों को कोई भुगतान नहीं करना होगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति की बैठक में यह फैसला लिया गया। यह सुविधा 31 दिसंबर 2023 तक दी जाएगी। सरकार के इस निर्णय से खजाने पर दो लाख करोड़ रुपए का भारी बोझ आएगा, जिसे सरकार ने मंजूर कर लिया है।
बेरमो विधायक अनूप सिंह से ईडी पूछताछ जारी। Jharkhand विधानसभा की कार्यवाही खत्म होने के अगले ही दिन बेरमो के विधायक जयमंगल सिंह उर्फ अनूप सिंह से पूछताछ के लिए Ranchi के हिनू स्थित प्रवर्तन निदेशालय के दफ्तर में हाजिर हुए। ईडी के अधिकारियों ने कांग्रेस विधायक से पूछताछ शुरू कर दी है। बेरमो विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस विधायक और दिवंगत कांग्रेस नेता राजेंद्र सिंह के पुत्र अनूप सिंह शनिवार को ईडी के दफ्तर पहुंचे। यहां कागजी कार्रवाई पूरी करने के बाद उनसे पूछताछ शुरू हुई है। देवघर के मोहनपुर से नौ साइबर गिरफ्तार। साइबर थाना के पुलिस ने मोहनपुर थाना क्षेत्र के चितरपोका गांव से नौ साइबर आरोपियों को गिरफ्तार किया है। उनसे पूछताछ के बाद जेल भेज दिया गया। साइबर थाना प्रभारी कृष्णानंद सिंह ने प्रेस वार्ता में बताया कि गुप्त सूचना मिली कि मोहनपुर थाना क्षेत्र के चितरपोका गांव में साइबर आरोपित एक साथ बैठकर ठगी की घटना को अंजाम दे रहे हैं। इसी सूचना पर छापेमारी की गई तो मौके से नौ साइबर अपराधियों को पकड़े गए, जबकि कुछ मौका पाकर फरार हो गए। गिरफ्तार आरोपियों में धनराज कुमार शामिल हैं। नक्सली पीड़ित बच्चों के स्कूल में दसवीं तक होगी पढ़ाई। नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में पढ़ने वाले बच्चों के लिए खुशखबरी सामने आई है। केंद्र के सहयोग से नक्सल पीड़ित एवं अभिवंचित वर्ग के परिवार के बच्चों, अनाथ एवं एकल माता पिता के बच्चों के लिए संचालित नेताजी सुभाष चंद्र बोस आवासीय विद्यालयों में अब दसवीं कक्षा तक पढ़ाई होगी। बता दें, केंद्र ने इन 26 स्कूलों को अपग्रेड करने के राज्य सरकार के प्रस्ताव पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दिया है। साथ ही इनमें शिक्षकों एवं अन्य कर्मियों के 416 पदों की स्वीकृति देते हुए इनके लिए मानदेय की राशि देने पर भी अपनी सहमति दे दी। शिक्षकों एवं अन्य कर्मियों के मानदेय व अन्य संसाधनों पर खर्च होने वाली कुल राशि 60 प्रतिशत राशि केंद्र सरकार देगी, जबकि शेष का वहन राज्य सरकार को करना होगा। सिमडेगा में अंकल ट्यूटोरियल में बच्चों के बीच पहुंचे एसपी। पुलिस की ओर से बच्चों को निःशुल्क कोचिंग देने को लेकर पुलिस अंकल ट्यूटोरियल क्लास संचालित किया जा रहा है। इस ट्यूटोरियल में क्रिसमस छुट्टी के पहले एसपी सौरभ ने बच्चों के बीच पहुंचे और क्रिसमस की छुट्टियां के रूप में मिठाई वितरित किए और नौ वर्ष और क्रिसमस की शुभकामनाएं दी। मौके पर मौजूद अनुमंडल शिक्षा पदाधिकारी बादल राज ने भी बच्चों को आने वाले नौ वर्ष और क्रिसमस की बधाई देते हुए परीक्षा की तैयारियों पर जोर देने की बात कही। इस अवसर पर सदर थाना प्रभारी Dayanand Kumar, major Khushilal Mahato, sub inspector Sarojit Kumar आदि अधिकारी उपस्थित थे। Hemant सरकार के तीन वर्ष पूरे होने पर सियासत शुरू। राज्य में हेमंत सोरेन के नेतृत्व में बनी सरकार 29 दिसंबर 2022 को तीन वर्ष पूरा कर लेगी। पिछले तीन सालों में सरकार के कई साथ खट्टी मीठी यादें जुड़ी हुई है। इन सब के बीच वर्तमान सरकार अपनी उपलब्धि गिनाने के लिए उनतीस दिसंबर को भव्य सालगिरह मनाने की तैयारी में है। इसको लेकर विपक्षी पार्टियां निशाना साधना शुरू कर दिया। बता दें, प्रोजेक्ट भवन सभागार में आयोजित होने वाले इस समारोह में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राज्य की जनता को कई सौगात देने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री समारोह को भव्य बनाने को लेकर सभी जिला में कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे और सभी जिले ऑनलाइन के जरिए मुख्य समारोह से जुड़े रहेंगे। इस अवसर पर करोड़ों की लागत से कई योजनाओं की शुरुआत होगी, वहीं कई योजनाओं का उद्घाटन भी किया जाएगा।
इसके साथ ही डीबीटी के माध्यम से राज्य के 10 लाख किसानों को सूखा राहत राशि, 25 लाख प्री मैट्रिक छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति और पाँच लाख साठ हजार बच्चियों को सावित्रीबाई फूले किशोरी समृद्धि योजना के तहत तोहफा मिलेगा। कोर्ट फीस में संशोधन से काउंसिल असंतुष्ट। संशोधित कोर्ट फीस विधेयक का विरोध शुरू हो गया है। Jharkhand स्टेट बार काउंसिल ने संशोधित कोर्ट फीस का कड़ा विरोध जताया है। काउंसिल के अध्यक्ष राजेंद्र कृष्ण ने कहा है कि यह संशोधन महज खानापूर्ति है, इसलिए इसमें कटौती की जानी चाहिए। उन्होंने कहा है कि काउंसिल ने इस मसले पर मुख्यमंत्री से मुलाकात करने का प्रस्ताव दिया है। अगर मुख्यमंत्री से काउंसिल की मुलाकात सकारात्मक रही है तो कोर्ट फीस में एक बार फिर संशोधन की मांग की जाएगी। अगर सरकार काउंसिल का प्रस्ताव नहीं मानती है तो काउंसिल के निर्णय के मुताबिक राज्य भर के अधिवक्ता नए साल की शुरुआत से यानी 2 जनवरी से खुद को न्यायिक कार्यों से दूर रखेंगे। यह आंदोलन अनिश्चितकालीन हो सकता है। गोड्डा का सुपरमैन जो पक्षियों से तेज उड़ता है। Jharkhand के गोड्डा जिले के महगामा के रहने वाले दीपांशु ने अपनी प्रतिभा का कमाल दिया है। बता दें, दीपांशु ने एक सुपरमैन बनाया है जो लकड़ी और अन्य उपकरण से दीपांशु ने ठीक सुपरमैन जैसे आकार की आकृति बनाई है और जो कि रिमोट से कंट्रोल होती है। यह सुपरमैन आसमान में 80 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ता है। दीपांशु ने बताया है कि उन्होंने बचपन से टीवी में सुपरमैन और क्रिस को उड़ते हुए देखा था, तभी से उन्हें लगता था कि वह भी एक दिन ऐसा कर सकता है। अब दीपांशु खुद तो आसमान में उड़ नहीं पाया, लेकिन उसका हौसला और प्रतिभा आसमान में गोते लगा रहे हैं। जमशेदपुर को नगर निगम बनाने की तैयारी। Jharkhand विधानसभा में प्रभारी मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि जमशेदपुर नगर निगम बनाने को लेकर उच्च स्तरीय बैठक होगी। इसमें नगर विकास विभाग के सचिव व मंत्री शामिल रहेंगे। विधायक सरजू राय की ओर से लाए गए गैर सरकारी संकल्प के जवाब में मंत्री ने ये बातें कही है। श्री राय ने गैर सरकारी संकल्प लाकर जमशेदपुर में नगर निगम की स्थापना करने की बात कही। जमशेदपुर को नगर निगम बनाने की मांग वर्षों से हो रही है, जो विधायक सरजू राय इसके पक्ष में मुहिम चला रहे हैं। कोरोना से निपटने के लिए Jharkhand सरकार अलर्ट मोड में। चीन में कोरोना के बढ़ते मामले के बीच भारत भी अलर्ट हो गया है। स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने कोविड के बढ़ते मामलों के बीच बुधवार को विशेषज्ञों के साथ समीक्षा बैठक की। इधर देश में कोविड के नए वेरिएंट मिलने के बाद Jharkhand भी अलर्ट हो गया है। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने भी केंद्र सरकार से कहा है कि वो पूरी तरह से कोविड से निपटने में सहयोग करेंगे। फिलहाल स्वास्थ्य विभाग ने बड़ा कदम उठाते हुए कई दिशा निर्देश जारी किए हैं। इसके मुताबिक जिले से जुड़ने वाले रास्ते पर चेकिंग पॉइंट बनाया जाएगा। साथ ही सार्वजनिक स्थानों पर मास्क लगाने और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने का अनुरोध किया गया है। धन्यवाद।